Hello Dear Students, Welcome back to our platform JK Study तो आज की इस वीडियो में यहाँ पे हम बात करेंगे JKP Water Battalion Crash Course के Reasoning Section के बारे में और आज हम जहाँ पे अपना निया चैप्टर को स्टाट करेंगे वो जहाँ पे हमारा चैप्टर रहने वाला है यहाँ पे Sitting Arrangement तो यहाँ पे हमारा एक निया चैप्टर होगा और इसको हम यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे करते हुए चलेंगे तो उससे पहले यहाँ पे हम syllabus देख लेते हैं कि यहाँ पे जो हमारे reasoning का section है उसका यहाँ पे क्या syllabus यहाँ पे था और यहाँ पे क्या syllabus जो है वो हमें आएगा तो यहाँ पे series T वो हमने यहाँ पे कर ली थी analogy यहाँ पे हमारा हो चुका है art one यहाँ पे हो चुका है distance direction हो चुका है blood relation हो चुका है coding और decoding यहाँ पे हो चुका है उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो when diagram है वो अभी हमने नहीं किया क्यों when diagnosis हमने नहीं किया आज हम यहाँ पर seating and arrangement यहाँ पर कर लेंगे bird formation हमने कर लिया है जबकि figure counting और order and ranking को यहाँ पर हम करेंगे तो यहाँ पर हम basically seating arrangement और order and ranking को इकठे करते हुए चलेंगे क्योंकि maximum यहाँ पर दोनों के जो questions है वो लगबग यहाँ पर same ही रहते हैं तो यहाँ पर आज के session में यहाँ पर हम seating arrangement और order and ranking का part first करेंगे उसके बाद यहाँ पर हम part second की तरफ जाएंगे तो जो आज का हमारा यहाँ पर chapter 8 है बो रहने बाला है यहाँ पर sitting arrangement और इसका यहाँ पर part 1 है तो यहाँ पर चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर sitting arrangement का meaning क्या होता है तो यहाँ पर कहता है sitting arrangement is arrangement in which some person are arranged in a sequence and we have to find position or rank out of them तो यहाँ पर कहता है कि sitting arrangement एक ऐसा arrangement होता है जहाँ पर किसी एक line में यहाँ पर persons को arrange किया जाता है यहाँ पर चीज में दो person भी हो सकते हैं जितने भी person हो उन सब को यहाँ पर एक line में arrange किया जाता है तो उस line में हमें यहां पे जहां तो उसकी position find out करनी होती है जहां उसकी यहां पे rank find out करनी होती है यहां से आप मालें कि यहां पे यहां पे line है इस line में यहां पे बैठे हैं कितने लोग चार लोग यहां पे बैठे हैं तो यहां पे हमें यहां पे तीन की position जहां पे अलग-अलग situation के हिसाब से देगा और हमें यहां पे first की position निकाल नहीं होगी जहां फिर हमें यहां पे कहेगा कि यहां पे जे आपको एक line दी गई है और जहां पे आपको क्यारना क्या है तो यहां पे आपको बोलेगा कि यहाँ पे J यहाँ पे second number पर है J यहाँ पे fourth number पर है J यहाँ पे eighth number पर है तो हमें बताना है कि यहाँ पे J बाला यहाँ पे किसके right यहाँ किसके left होगा तो J यहाँ पे सब कुछ आता है sitting arrangement के अंदर तो यहाँ पे इसको हम समझते हुए यहाँ पे चलेंगे तो यहाँ पे कोशन से पहले आपको यहाँ पे एक चीज बता दें कि यहाँ भी आपको यहाँ पे कोशन यहाँ पे आपको पुछा हो कि यहाँ पे जो भी अर्रेंजमेंट है वो एक लाइन में है तो उसमें आपको यह याद रखना है जो J बाला portion है J left portion होता है और J बाला portion जो है वो right portion होता है तो J यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि अब भी आपको line में यहाँ पे दिया हो एक row D हो जाए Q दिया हो यानि इसे पंक्ती कहते हैं तो वो दिया हो तो उसमें यहाँ पे जो left है वो J वाली side होती है और जो right है वो J वाली side होती है ये आपको यहां पर पता होना चाहिए उसके बाँ यहां पर हम देखते हैं कि questions को यहांपर कैसे solve out करते है तो बढ़ते हम अपने first question की तरफ तो यहांपे first question हमारा क्या कहता है तो question से आपको यहाँ पर पूरा idea लग जाएगा कि sitting arrangement basically है क्या किस types के question होते हैं उन questions को हम कैसे solid करते हैं तो first question यहाँ पर कहता है if you are 11th in a queue starting either end how many are there in the queue तो यहाँ पर question सबसे पहले क्या कहता है कि यहाँ पर एक row है queue का यहाँ पर मतलब होता है पंक्ती यहाँ फिर line भी कह सकते है row भी कह सकते है यह एक row है उस row में आप यहाँ पर कोई भी end से यहाँ पर start करो तो आपकी जो position है वो 11th number पर है तो हमें बताना है कि यहाँ पर पूरी row में total यहाँ पर कितने लोग होंगे तो question यहाँ पर हम जब भी आपको sitting arrangement का question करना है तो diagram बना कर solve out करना है बीन diagram के आप इसे solve यहाँ पर नहीं कर सकते तो जहाँ पर सबसे पहले हम एक line route करते हैं तो जह यहाँ पर इसके दो end आते हैं तो जह हमने बोला था कि यह left end है तो जह यहाँ पर right end होता है तो जहाँ पर उसने क्या बोला है कि यहाँ पर कि आप 11 में नंबर पर आते हो चाहे वो आप इस end से start करो चाहे वो इस end से start करो यानि कि जो आपकी position है वो जहाँ पर जह हमने मान लिए कि जह हम यहाँ पर 11 में नंबर पर हैं और जह हमारी यहाँ पर position है अब यहांपे कहता है कि हमें बताना है कि total इस line में यहांपे कितने यहांपे होंगे total जितने भी wise होंगे या जो जितने भी persons होंगे 10 परसंपे होंगे इसलिए तो हमारी यहां से position जो है लैप आद से जो position वो 11 नमबर पर आई है और right hand पर भी यहाँ पर 10 लोग और होंगे इसलिए यहाँ पर right hand से भी हमारी position 11 नमबर पर आई है तो यानि इधर भी 10 लोग होंगे इधर भी 10 लोग होंगे तो 20 लोग होगे और एक यहाँ पर जो हमारी position दी है तो एक इसको जब हम लेंगे तो यहाँ पर total लोग कितनी आ जाएंगे तो total लोग जहाँ पर आ जाएंगे 21 लोग जो हमारा right answer बनेगा वो कितना बनेगा वो बनेगा option number 3 इस question को हम फिर से समझते हैं तो यहाँ पर क्या कहता है तो यहाँ पर कहता है कि यहाँ पर एक line दी है यानि कि एक line में यहाँ पर आपकी position दी गई है कि एक line में आपकी position है 11 में number पर और यहाँ पर उसने J भी बोला है कि starting either end जानी आप जहाँ से भी end से start करो जहाँ फिर आप J भी end से start करो आपकी position 11 ही आईगी 11 position आने का मतलब J है कि either भी यहाँ पर 10 लोग और होंगे इसलिए यहाँ से हमारी position 11 आई है either भी 10 लोग और होंगे इसलिए यहाँ से भी हमारी position 10 11 में number पर आई है तो 10 लोग J होगे 10 लोग J होगे और एग जो हमारी position है हम अपने आपको भी include करेंगे तो total person हमें बताने है तो total person जो निकल कर आएगा वो आएगा 21 तो इस type के question को ऐसे solve out करते हैं जो भी यहाँ पर situation दी होती है situation को समझना होता है कि कौन कौन सी यहाँ पर हमें situation दी है तो बढ़ते हम अपने next question की तरफ तो next question यहाँ पर क्या कहता है तो यहाँ पर कहता है यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर कहता है जो शिरिनाथ है वो यहाँ पर उसकी position जो है वो 7th नमबर पर है from the left तो यह left से उसकी position यहाँ पर 7 नमबर पर आ चुकी है और यहाँ पर शिरिनाथ की position है फिर यहाँ पर कहता है और वेंकट की जो position है वो यहाँ पे 12th है कि कहां से राइट से यानि ही यह राइट से यह वैंकट 12th नमबर पर आता है और इधर भी यहाँ पे कितने यह नहीं होंगे तो यहाँ पे 11 परसन और होंगे और 12 पर यहाँ पे वैंकट आता है तो यहाँ पे अगर लेफ एंट से बात करें तो यहाँ पे 7th position श्रीनाथ की दी है तो यहाँ से उससे पहले 6 person और होंगे इसलिए यहाँ पे उसकी position साथ दी है फिर यहाँ पे next condition क्या कहता है तो next condition कहता है if they interchange their position श्रीनाथ becomes 22 from the left तो यहाँ पे कहता है कि यहाँ पे जब यह अपनी position interchange कर लेते हैं जानि जिस यहाँ पे position पे श्रीनाथ था वो अब यहाँ बैंकटर की position पर आ जाएगा और जिस position पे बैंकटर था वो श्रीनाथ की position पर आ जाएगा तो अब यहाँ पे उनकी यह क्या रहती है श्रीनाथ जो है वो 22 उसकी position आ जाती है left hand से यानि कि जो शिर्नाथ है वो अब यहाँ पे पहुंच चुका है पहले यहाँ पे वैंकिट था लेकिन अब यहाँ पे शिर्नाथ पहुंच चुका है वो यहाँ पे 22 में नमबर पर है लेफ्ट हैंड से तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 21 परसन और होंगे इधर तब ही वो य 22 और 22 परसन और 22 और 11, 13 22 और 11 में हम 10 परसन भी जोड़ेंगे तो total हमारे कितने परसन आ जाएंगे तो total हमारे यहाँ पर 33 परसन जहाँ पर आ जाएंगे जो हमारा right answer बनेगा बो यहाँ पर कितना बनेगा तो बो यहाँ पर आप दे सकते हैं वो बनेगा option number third तो इस type के quotient को आप ऐसे solid कर सकते हैं तो यहाँ पर फिर से हम इसको समझते हैं कि हमने यहाँ पर क्या किया सबसे पहले आपको यह एक road route करनी है जहां से आपका left hand आएगा जहां से आपका right hand आएगा फिर हमें यहाँ पर देखना है कि हमें situation क्या क्या दी है तो उसने दी है कि यह शिर्णात है वो साथमी position पर आता है left hand से और वेंक जो है वो 12th position पर आता है right hand से जह हमने यहाँ पर figure पर यहाँ पर drought कर लिया अब 7th hand से आने का मतलब जह है कि यहाँ पर जो है वो 6 person और है और जहाँ पर 11 person और है इसलिए जहाँ पर इसकी position साथ आई और इसकी position 12 आई फिर यहाँ पर कहता है कि अगर वो अपनी position को interchange करते हैं interchange करने का मतलब जह है कि यहाँ पर जहाँ पर शिर्नात था वहाँ पर वैंकटेश आएगा और जहाँ पर वैंकटेश था वहाँ पर शिर्नात था जाएगा तो जह यहाँ पर आता है और जो शिर्नात है वो यहाँ पर उसकी position interchange करने के बाद 22 में नमबर पर बन जाती है कि यहाँ नहीं कि जहाँ पर right answer आएगा, वो कितना आएगा, वो जहां पर आ जाएगा, 33, तो इस टाइप के question को आप ऐसे यहां पर solve out कर सकते हैं, इन questions को और यहां पर easily, अगर solve out करना है, तो उसके लिए यहां पर एक शांदर trick है, वो trick क्या है, वो trick यहां पर हम देखते हैं, तो वो जहां पर शांदर trick जे है, कि यहां पर एका formula आपको याद रखना है, वो formula है, total equal to left plus right minus one, तो जे यहां पर आपको formula याद रखना है, जे formula यहां पर क्या कहता है, लेकिन जे formula तभी ही work करेगा, जब आपको total निकालने हो, person किसी एक row में, जहां फिर left में से निकालना हो, जहां फिर right person निकालने ह तो जे trick तभी काम करेगी, तो जैसे यहां पर हमें total में निकालने हैं, left position हमें, यहां पर अभी देखना है, क्योंकि यहां पर पहले उसकी left position 7 थी, लेकिन बाद में जो interchange करेंगे उस position वो 22 आ चुकी है, तो यहां पर हमने interchange के बाद position देखनी होती है, तो यहां पर जो हमारे पास आजेगा, t equal to 34 minus 1, और जे बराबरा जेगा 33 के, तो यहां पर जे एक शांदर trick है, आप अपना time save करने के लिए यहां पर इस trick को इस trick को इस ट्रिक को इस्तमाल कर सकते हैं, बाकी आपको अगर full method करना है, तो वो भी आपको यहां पर पूरा समझा दिया है, बढ़ते है यहां पर next question की तरफ, तो next question यहां पर क्या कहता है, तो यहां पर कहता है, सुदीश rank 7th from the top and 28th from the bottom, how many students are there in the class, तो जहां पर जे ऐसे ही कहता है, कि यहां पर एक पूरे students, एक class में students हैं, जितने भी हैं, तो उन में से यह सुदीश की rank है, तो यह उसके end आगे, तो सुदीश क यहां पर top rank आएगा, यह bottom से, यह तो आप सबको पता होगा, कि उपर वाला top होता है, नीचे से bottom आता है, तो यहां पर कहता है, सुदीश की rank है, वो top से है, कितनी, top से है उसकी rank यहां पर 7th, तो 7th rank top से है, जानि इसके पहले 6 person और होंगे, और यह साहां पर 7 नंबर पर आय होगा, वो नीचे से कहता है, कि नीचे से उसकी जो rank है, वो यहां पर कितनी है, वो यहां पर 28 है, तो 28 है, जानि इधर 27 person जहां पर और होंगे, तो यहां पर हमारी कितनी rank बनती है, तो 27 person जहां पर आ जाते है, 6 person इसके पहले आ जाएंगे, तो 1 person जो खुद हो गया, तो इस type के question को आप easily solve कर सकते हैं यहाँ पे question trick से भी solve हो जाएगा जैसे हम यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे हम left को क्या मालेंगे तो left को यहाँ पे इसमें हम top plus bottom minus 1 मालेंगे तो यहाँ पे left right को हमने top और bottom माल लिया तो यहाँ पे total आजाएगा तो top में हमारी 7 थी plus 28 आएगा और यहाँ पे हम minus करेंगे तो यहाँ पे हमारा निकल कर कितना आजेगा हमारा यहाँ पे निकल कर आजेगा 34 तो आप यहाँ पे easily in questions को यहाँ पे trick के साथ भी और यहाँ पे जिस साथ से उसको करना है उससे यहाँ पे solid कर सकते हैं बढ़ते हैं यहाँ पे next question की तरफ तो next question यहाँ पे क्या कहता है तो यहाँ पे कहता है a, p, r, x and y are sitting in a row तो यहाँ पे एक row में काफी जने यहाँ पे बैठे हैं तो row हम यहाँ पे लंबी बनाते हैं तो j यहाँ पे left hand आ गया j यहाँ पे right hand आ गया अब उसके बाद क्या कहता है यहाँ पे कहता है यह s and z है बो center में हैं और उसके बाद and a and p are the ends तो a और p यहाँ पे ends पे हैं तो a और p यहाँ पे ends पे आ गए और S और Z यहाँ पे कहता है वो है यहाँ पे सेंटर पे तो J यहाँ पे सेंटर पे आ चुके हैं और A और P एंड्स पर आ चुके हैं जैसा उसने बोला है फिर आगे कहता है R is sitting on the left of the A जो R है वो यहाँ पे A के left पे है जानिक यहाँ के A यहाँ पे J आ गया और जहां पर इसको हम यहां पर दूसरे तरीके से कैसे करते हैं कि यहां पर हमने P लेना था और यहां पर A लेना था क्योंकि यहां पर उसने condition बदल दी है और जहां पर यहां पर यहां पर एंड्स पर आ चुके हैं और S और J सेंटर पर आ चुके हैं फिर यहां पर कहता है R जो है बो सीट कर रहा है अँंदा Lever on the A यानि कि A का LЕFT यहां पर J वाली साइड आगी और जहां पर को next आ रहा है तो जहां पर आरा है R तो जहां पर R आ जाएगा उसके बाद यहां पर क्या कहता है हमें बताना है कि P के रिट कोन है तो J यहाँ पर यह P है और P के यहाँ पर right J वाला होगा left J वाला होगा तो right में P के आएगा S तो यहाँ पर हमारा right answer निकल कर आजेगा S तो इस टाइक के question को आपको ऐसे solve out करना है हम फिर से देखते हैं कि हमने क्या किया सबसे पहले हमने यहाँ पर road राउट की जैसा हमें यहाँ पर करना था यहाँ पर ends आगे हमारे J left end आगया J right end आगया फिर हमें कहता है कि S और Z जो है वो center में है तो जहाँ पर हमने S और Z को center में ले लिया उसके बाद कहता है A और P जो है वो ends पर है तो P और A जो है वो ends पर है उसने J नहीं बताया कि P कौन से end पर है तो A कौन से end पर है तो इसलिए हम यहाँ पर इनको अपनी मर्जी से किसी भी end पर ले सकते है फिर कहता है R जो है वो sit कर रहा है on the left of the A तो यहाँ पर A जो है वो यहाँ पर J यहाँ पर position पर है होगी और P के right है S और जहाँ पर हमारा right answer आजएगा S तो बढ़ते है next question की तरफ तो next question यहाँ पर क्या कहता है तो यहाँ पर कहता है 5 people are sitting in a row facing you तो यहाँ पर 5 यहाँ पर जो people है वो यहाँ पर एक row में बैटे हैं तो J यहाँ पर left hand आजएगा J यहाँ पर आजएगा कौन सा right hand आजएगा उसके बाद यहाँ पर क्या कहता है तो यहाँ पर कहता है Y is at the left of the X जो Y है वो यहाँ पर X के left पर है तो यहाँ पर J हमारे आजएगा क्यां सा J X आजएगा और जहाँ पर इसको हम ऐसे करते हैं J यहां पे हमारा X आजएगा और इसके left में कौन है तो इसके left में आजएगा Y तो J यहां पे हो गया उसके बाद कहता है W is sitting at the right of Z जो W है वो यहां पे Z के right पे है तो यहां पे Z जहां पे आजएगा और इसके right जपाली J position होगी तो यहां पे आजएगा हमारा W तो J यहां पे आचुका है उसके बाद यहां पे कहता है B is sitting at the right of X जो W है वो यहां पे X के right पर है तो X का right J वाली side होगा तो यहां पे V आचुका है और यहां पे कहता है W is sitting at the left of the Y तो W जो है वो यहां पे Y के left पे है तो यहाँ पर devil जो already यहाँ पर by के left पर है फिर कहता है if devil if yet is sitting at one end who is in the middle तो yet भी यहाँ पर end पर चल रहा है तो हमारी सारी condition satisfied हो चुकी है अब हमें यहाँ पर क्या कहता है कि हमें बताना है कि इन सब के middle में कौन है तो इन सब के middle में जो है वो यहाँ पर by है क्योंकि यहाँ पर भी left hand पर J है, right hand पर J है और middle पर हमारा by है और हमारा right answer कौन होगा तो right answer हमारा होगा option number third तो इस type के question को आप यहाँ पर easily यहाँ पर solid कर सकते हैं तो यह थी यहाँ पर आज की हमारी first type इन first type है हमने यहाँ पर सीखा कि यहाँ पर sitting arrangement के questions को यहाँ पर जो question ऐसे solve होंगे तो आपको ऐसे ही बिताया जाएगा तो यहाँ पर simple question है यहाँ पर बस थोड़ा सा आपको अपना दिमार लगाना है जो आपको पता होना चाहिए left कौन सा होता है right कौन सा होता है यह आपको main पता होना चाहिए बाकी जो condition दी होती है उन condition का हमें use करना है वह हमारा यहाँ पर answer निकल कर आजाएगा तो इस part में इतना ही था next part में हम इसकी यहाँ पर example करेंगे और यहाँ पर आपको clearly यहाँ नेक्स part में समझा आजाएगा तो मिलेंगे हम आपको next part में तब तक आपी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जादस से जादस शेयर करें तो मिलते हम आपको नेक्स्ट पार्ट में